हे दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, SSC GD 2018 vacancy का रिवाइज रिजल्ट और SSC CHSL 2018 vacancy का रिजल्ट के बारे में आप लोगों को ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा जानकारी मिल गई होगी। तो दोस्तों, आज हम आप लोगों को इस वीडियो में न्यूज़पेपर के माध्यम से SSC GD revise result और SSC CHSL 2018 vacancy के रिजल्ट के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी देंगे। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और अभी तक अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, एसएससी जीडी के संशोधित परिणाम में कई बदलाव देखने को मिला है। फेल स्टूडेंट पास हो गया है और पास स्टूडेंट फेल हो गया है। बड़ी संख्या में उलटफेर देखने को मिली है। सैंतीस सौ छब्बीस स्टूडेंट जो पहले फेल थे अब उसे पास कर दिया गया है और पूर्व में छब्बीस सौ नौ स्टूडेंट जो पहले पास था उसे अब फेल कर दिया गया है। कर्मचारी चयन आयोग एसएससी जीडी का संशोधित परिणाम बृहस्पतिवार को जारी किया गया है और इससे पहले बीस जून दो हज़ार उन्नीस को परिणाम घोषित किया गया था। आयोग ने नए अभ्यर्थी को फिजिकल टेस्ट में शामिल होने का मौका दिया है तो दूसरी ओर बड़ी संख्या में पूर्व चयनित अभ्यर्थी बाहर हो गए हैं। संशोधित परिणाम में पूर्व सफल कुल छब्बीस सौ नौ अभ्यर्थी अपात्र घोषित किए गए हैं और जबकि सैंतीस सौ छब्बीस ऐसे अभ्यर्थी हैं जो पूर्व में असफल थे, अब उसे पास कर दिया गया है। चयनित से बाहर होने वाले तीन सौ चौंतीस महिला और बाईस सौ पचहत्तर पुरुष अभ्यर्थी हैं। वहीं छः सौ तिरानवे महिला और तीन हज़ार तैंतीस पुरुष अभ्यर्थी अब पास हो गए हैं। एसएससी की ओर से जारी पूर्व के परिणाम में पहले कुल पाँच लाख चौंतीस हज़ार बावन स्टूडेंट को फिजिकल टेस्ट के लिए चुना गया था। अब संशोधित परिणाम में पाँच लाख पैंतीस हज़ार एक सौ उनहत्तर स्टूडेंट को चुना गया है, यानी ग्यारह सौ सत्रह स्टूडेंट और अधिक चुने गए हैं फिजिकल एग्जाम में। और यह परिणाम इसलिए जारी किया गया क्योंकि इससे पहले जो तेरह प्रश्न का आंसर था वह रॉन्ग था, उसी पर रिजल्ट जारी किया गया। अब तेरह प्रश्न को सही करके फिर से परिणाम जारी किया गया, इसीलिए ग्यारह सौ सत्रह स्टूडेंट और अधिक क्वालिफाई कर गए हैं। वहीं SSC CHSL की बात करें तो इसमें सैंतालीस हज़ार छः सौ छः स्टूडेंट को सफल घोषित किया गया, जिसका परिणाम कल ही जारी किया गया और कटअप की जानकारी भी आप लोगों को मिल चुकी है। तो दोस्तों, यह थी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अभी तक अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you watching for video.